प्रक्रण त्रोन भारतमा राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद उत्पन्न करता परिबळो सारांच राष्ट्रवाद एटले पोताना राष्ट्र प्रत्ते एकात्मता आने गवरवनी भावना जरूर पड़े पोताना राष्ट्र प्रत्ते तन मन धन न्योचावर करवा तैया रहवानी भावना आधोनिक राष्ट्रवाद नों सवप्रथम उद्भव यूरोप मा थयो होवा थी नव जागरुती, धर्म सुधारणा, अमेरीका औने फ्रांस नी क्रांतियो, इटली औने जर्मनी नू एकी करण वगेरे परिबलोए यूरोप मा राष्ट्रवाद नों फ रष्टी कौन मा फेरफार थया सैद्धान्तिक समझ एक राज किय अंग्रेजोना शासन पहला आपना देश मा राज किय एक तानो अभाव होवा थी भारत नाना मोटा रजवाडा मा वहचायलू हतू आम अंग्रेजो ये भारत ना घणा राजवीयों ने हरावी ने मोटा भागना भारत उपर प्रत्यक्ष के प्ररोक्ष डिते अंकुष स्थापयो औने एक सर्खू वहवटी तंत्र अमल मा मुक्यो बै आर्थिक अंग्रेजो भारत मा थी काचो माल इंग्लेंड लेज़ता अने त्यां उत्पादित करे लोग तयार माल भारतना बजारों मा वेचता इंग्लेंड तरफती भारत आउता माल पर नजीवी जकात लेवाती जरे हिंद मां उत्पन्नत अता तैयार माल उपर वधु जकात लेवाती परिणा में भारत मां उत्पन्नत हैलो माल मोंगो पर तो आम आहरी फाई मां भारत ना हस्तो द्योग टकी शक्या नहीं त्रोन वहन अने संदेशा व्यवहार भारतमा रेलवे, तार, टपाल, जमीन तथा जड़ व्यवहार ना मार्गो, लशकरी, आर्थिक तथा राजकिय कारणों सर विक्सावामा आव्याहता छताए तैना थी देशना लोकोंने लाब थायो, तेमना संपर को वधवा थी, गनाती, कोम अने प्रदेशना भिदभावो ओचा थाया राश्ट्रिय नेताओ, तेमना विचारो तथा यूजनाओ, प्रजाना तमाम वर्गों मा फैलावी शक्या प्रादेशिक कक्षाने बदले राश्ट्रिय कक्षानी नेतागिरी उभी थाई चार, शिक्षण अने साहित्य भारतिय राश्ट्रवादना उदैमा अंग्रेजी केलावनेनों पन मोटो फालो रहो विश्वनों घणों बधू साहित्य अंग्रेजी मा होवा थी आपना देशना लोकों अंग्रेजी भाशा शिख्या आ कारणे अमेरिकन स्वातंत्र संग्राम मा थी लोक शाहीनी तथा फ्रांसनी क्रांती मां थी स्वतंत्रता, समानता अने बंधुत्वनी भावनानी प्रेर्णा मली देशनी प्रादेशिक भाशाओं मां नवल कथाओ, नाटको, वार्ताओ, काव्यो अने गीतो वगेरे लखाया जेने रास्ट्र भक्तिनों संदेश आप्यो पांच वर्त्मान पत्रो रास्ट्रिय चेतना फैलावा मां वर्त्मान पत्रों ये नौंध पात्र हिस्सो आप्यो तैमज बंगाल, मुंबई, मदरास तथा बिजा प्रांतों मां प्रसिद्ध तता आखबारों ये सरकार्नी नीतियों ने ठीका करी 6. भारत नों भव्यवारसो पास्चात्य पुरातत्व विद इटली के अलेक्जांडर कनिंहाम तथा तैना मदद नीशोय भारत ना अनेक प्राचीन स्तलोय खोद काम करया 7. भगवान लाल इंद्र जी जिवा भारतिय पुरातत्व विदोय पन अनेक पुराणा आउशेशो शोधी भारतियों ने देशनी संस्कृतीनी भव्यतानों ख्यालापयो 7. हिंदी राष्ट्रिय बहासभानी स्थापना सारांश 8. हिंदी राष्ट्रिय बहासभानी स्थापना मा जुदा जुदा परिबळो तथा केटलीक प्रादेशिक संस्ताओ जैम के बंगाल ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी 9. कोलकाता, मद्रास नेचिव सभा, चिन्नाई, इंडियन असोसियेशन, कोलकाता, बॉंबे असोसियेशन, मुंबई, सार्वजनिक सभा, पूने, वगेरेनों पन फालो हतो सैध्धान्तिक समझ, सर एलन ओक्टेवियन ग्यूम नामना निवरुत्त अंग्रेज अधिकारी ने खात्री थाई चुकी हती, के ब्रिटिश सामराज उपर थी देखाये एकलू सलामत न थी आम 1857 स्वातंत्र संग्रामनी घटना फरेथी न बने ते माटे बंधारणिय संस्ता स्थापवानों विचार ततकालीन वाईसरोय डफ्रीन ने समझावी करवामा आव्यो एओ यूमना प्रयतनो थी डिसेंबर 1885 मा हिंदी रास्ट्रिय महासभानी स्थापना करवामा आवी जनु प्रथम अधिवेशन मुंबईनी गोकुर्दास देजपाल संस्क्रुत पाट शाणामा 28. डिसेंबर 1885 ना रोज व्योमेश चंद्र बैनर जी ना प्रमुक्पदे मल्यो आम भारतना जुदा जुदा प्रदेशु मा थी बौत्तेर प्रतिनी धियोए हाजरी आपी तेमा दादा भाई नवरोजी गोपाल कृष्ण गौकले फिरोज शाह महता बद्रुद्दीन तैयव जी केटी तेलंग दिनशा वाच्छा वगेरे मुख्या आगेवानो हता त्रिजु अधिवेशन 586 मा दादा भाई नवरोजी ना प्रमुक पदे मल्यो जैनी सभ्यसंख्या चार सो बतरी सती त्यमज त्रिजु अधिवेशन 587 मा मल्यो जैनी सभ्यसंख्या 607 हती महासभानी प्रथम तबक्कानी कामगीरी 1855 थी ओग्निस्सो पांच महासभानी प्रथम कामगीरी बंधारणी होवा थी सरकार समक्ष राज की अहको आर्थिक औने सामाजिक विकास औने शेक्षनिक प्रगती बाटे करेली मांगणियोंने अंग्रेच सरकारे अवगानी हती सरकारी नौकरियों माहिंदियोंने वधारे प्रमाणमा लैवा लशकरी अने मुलकी खाताओं मा थतो खर्च घटाडवो खेड़ुतोंने देवामा रहताफी ग्रुह उद्योग ने सजीवन करवा वगेरे मांगणियों करवामा आवती महा सभाध्वारा केंद्रिय तेमज प्रांतिक धारा गुरुहोंने विस्तार करीने तेमा 50 टका सभ्यो चूटायला राखवा तथा कारोबारीने शक्य तेटली हदे धारा सभाने जबाबदार बनाववी तेमज व्यक्ति स्वातंत्र तथा वानी स्वातंत्र आपता काईदाओ पसार कर्या हता अंग्रेजोंनी बदलाती वृत्तियों सारांश हिंदी रास्ट्रिय बहा सभानी स्था अपनानी शरू आत्मा अंग्रेज शाशकों तेना प्रत्ते सहानुभूती धरावता हता परन्तु थोडाज समय मा तेओ विरोधी बन्या गवर्नल जन्रल कर्जाने रास्ट्रिय विरोधी किटलाक पगला भरी भागला पाड़ो अने राज करोनी नीती अपनावी ने बंगालनू इस विसन उग्रिसो पांच मा वाइसरोय कर्जाने विभाजन कर्यों तेमा बिहार अने ओरिस्साना किटलाक प्रदेशों नो समावेश था तो हतो जैनी वस्ती साथ करोड ऐसी लाक थी वधु हती वाइसरोय कर्जन मुस्लिम बहुमती ने अलग करी हिंदु मुस्लिम वच्चे कुमवाद उभो करी ने वधती जती राज किया जागरुती ने नबली पाड़वा मांगता हता जैनों इरादो राष्ट्रिय नेताओ समझी काया अने तेयोए आ योजनानों उग्र विरोध कर्यो सैध्धान्तिक समझ बंग भंग नू आंदुलन बंगालनी एकताने तोड़नारा आ भागलानों विरोध कर्वा आ आंदुलन मां बंकीम चंद्रचट्टो पाध्यायनी आनंद मठ नवल कथानू वंदे मातरम गीतने लडायनों नारो बनावा मां आवयो अने जेदिव से भागलानों अमल शरू थायो ते दिवस बंगाल मां शोक दिन तरिके उजवा मां आवयो रविंद्रनाथ टागोर ना सूचन थी ते दिवस ने एक ता दिन तरिके पणुजवायो स्वदेशी आंदोलन बंग भंग नी लड़तने उग्रा अने व्यापक बनावा त्रोन लक्षनों अमल मां मुगवा मां व्याहता एक स्वदेशी मालनों वैपार करवो बै विदेशी मालनों बहिशकार करवो अने त्रोन रास्ट्रिय शिक्षन लेवो आउद्देशों ने हासल करवा बंगालना लोकों ए एक लड़त समितीनी रचना करी जमा सुरेंद्रुनाथ बैनर्जी, बिपिन चंद्रपाल अने अर्वींद घोष जेवा कॉंग्रेस ना आगल पड़ता ने ताहता वर्त्मान पत्रोना लखानों, सर्गासों, जाहर सभाव अने लोक गीतों द्वारा स्वदेशी नों प्रचार करवा माव्यो परिणामें इंगलेंड थी आया थता कापड, मीठू, खांड, बूट तमागू वगेरेनी आया तो घटी तमाँ बनेला कापड अने अन्य चीज वस्तु ओनू वेचान वद्यो जहाल वादनू उदय, सारांश, दादा भाई नवरो जी, सुरेंद्रुनाथ बैनर जी, गोपाल कृष्ण गौकले, फिरोच शाह महता, वगेरे नेताओ बंधारणी यमारगे, राजकी यह को मेलवा प्रयत्न करता हता तेमच तेमना समय प्रमाणे नरम वलन अपना व्यू होवा थी, मवाल वादी तरीके ओलखाया तेमने कामगीरी ना परिणाम स्वरूप, जागरुत थैलो हिंद नो यूवा वर्ग, उत्सा ही, आकरामक अने आत्म विश्वास्ती सभर थैलो होवा थी, तेहो मवाल नीती ने बदले आकरामक नीती अखत्यार करवा मामान तो हतो सैध्धान्तिक समझ, जहालवादी नेताओं मा लाल बाल ने पाल नी त्रिपूटी थी ओलखाता लाला लजपतराय, बाल गंगाधर टिलक अने विपिन चंद्रपाल नो समाविश्था तो हतो जे स्वराज ने इनाम तरीके नहीं, पण हक थी मिलवामा मानता हता जहालवादी नेताओ, लोकमान्य टिलक 856.920, लोकमान्य टिलके एक मंत्रा आप्योहतो के स्वराज मारो जन्मसिद्ध अधिकार छे, अने हूं, तैने मिलवीनेज जमपिश तैमने गनेश चतुर्थी अने शिवाजी जैन्ती उच्सवो उजवानू तैमज मराठी भाषामा, केसरी अने अंग्रेजी भाषामा, मराठा नामना बै वर्तबान पत्रों शरू कर्या इस्विसन ओगने 166 मां, होम रूल चलवल मां, तैमने सक्रिय भूमी का भजवी हते लाला लजपतराई, अधार सो चप्पन्थी ओगने 188 लाला लजपतराई शेरे पंजाब तरीके जानिता बन्या हता तैमने धी पंजाबी और धी प्यपिल जिवा वर्तबान पत्रों शरू कर्या तैमजी स्विसन 1928 मां, तैमने साइमन कमिशन नो विरोध कर्यो जम आप पोलिस नी लाठी ओना प्रहार धर्म्यान, तैमने कहु हतू, के मारा पर करेला लाठी ना एक एक प्रहार ब्रिटिश सामराज्य ना कफन नी खाई बनी रहशे आम अंग्रेजुना लाठी प्रहार थी तेमनों अवसान थयो बिपिन चंद्रपाल 858-132 लाल बाल ने पाल ने त्रिपोटी ना त्रीजा बंगाली नेता बिपिन चंद्रपाल हता ब्रह्मो समाजना संपर्क मा अव्याबाद तेमने न्यू इंडिया सापताहिक अने वंदे मात्रम वर्तमान पत्रिश शरू कर्यों हतो अंग्रेज सरकारे युवानोंने हिंसक मार्गे उश्केरवानों तेमना पर आरोप मुक्यों हतो मुसलिम लीगनी स्थापना सारांश महारत मा ओग्र राश्रवाद जड़त थी फैलातो हतो क्यारे अंग्रेजोए राश्री अचेतना ने तोड़वानों प्रयत्न कर्यो तेमज मुसलिमोंना एक जूतने समझावामा सफ़र रहा परिणामे इस विशन 1906 मा धाका मा मुसलिम लीगनी स्थापना थै आ संस्थानी स्थापना मा मुसलिमोंना धार्मिक वड़ा आगा खान धाकाना नवाब सले मुल्ला खान वाइसरोय मिंटो और तेना खान की मंतरी डनलोप स्मीथे महत्वनी भूमी का भजवी हती सैद्धान्तिक समझ होम रूल आंदोलन 1916 एपरिल 1916 मां बाल गंगाधर टीला के पूना मां इंडियन होम रूल लीगनी स्थापना करी अने जाहर करिऊ के स्वराज मारो जन्मसिद्ध हक छे अने हुँ तैने मिलवी नेज जम्पिश आम त्यारेट तैमने लोकमान्य तरीके बिर्दावा मा आव्या एनी बेसंटे मदरास मां सप्टेंबर 1916 मां होम रूल लीगनी स्थापना करी जैनो हेतू बंधारणी या मारगे होम रूल मिलवानो हतो तैमज तैने तैना साप्ताहिक धी कॉमन विल अने दैनिक न्यू इंडिया मां लेखो लख्या एनी बेसंटे ब्रिटिश सरकार ने हिंदने जवाबदार राज्य तंत्र अने ग्रुह स्वराज वहली तके आपवानो अनुरोध कर्यो जमां कॉंग्रेस अने मुस्लिम लीगे होम रूल आंदोलन ने टेको आपयो जैने कारणे मदरास सरकारे तैनी धर्पकड करी अने उटा का मंड मां नजर कैद राख्या एनी बेसंट ने मुक्त कराववा देश मां सभाव अने सर्गसु द्वारा ठैर ठैर विरूध व्यक्त करवा मां आवयो अने अन्त मां तैमने छोडी दैवा मां आवया तैमने डिसेंबर ओग्णिसो सत्तर मां कोलकाता मुका में भरायला कॉंग्रेस ना अधिवेशन मां सव प्रथम बहिला प्रमुक्तरी के पसंद करवा मां अवयाता लखनव करार इस विसन ओग्णिसो पंदर मां कॉंग्रेस ने मुस्लिम लीगे एक साथे मुंबई मां अधिवेशन भर्यो एक वर्ष पची कॉंग्रेस ने मुस्लिम लीगे तमना वार्षिक अधिवेशन एक साथे लखनव मां राख्या जमा लोकमान्य टिला के हाज रिय इस विशन 1907 मां सूरत कॉंग्रेस अधिवेशन मां मवाल वादी तथा जहाल वादी जूत अलग पड़या जे हवे एक थे गया हता। सुभास चंद्र बोज नु जन्ब 23 मी जान्युवारी अधार सो सत्तानु नारोज ओड़ी शाना कटक मुका में थायो हतो। तेमनी मातानु नाम प्रभावती अने पितानु नाम जान की नाथ बोज हतो। बाल पन थीज तेवो तिवरप वुद्धी प्रतिभा धरावता होवा थी। इस विशन ओग्णि सो वीस मां लंडन मां आईसी एस नी परिक्षा मां चौथा नंबरे पास थाया। भारत मां आव्यापची हिंदी राष्ट्रिय महसभा मां जुडाया अने स्वातंत्रे चलवलो मां भाग लिधो जमां अग्यार वकत राज की यक्यादी तरीके पकडाया। त्यार बाद इस विसन ओग्णि सो आड़त रिस मा हरीपुरा कॉंग्रेस अधिवेशन मा सुभास चंद्र बोज कॉंग्रेस ना प्रमुक बन्या। सैध्धान्तिक समझ, में 119 मां सुभाष चंद्र बोज ए फॉर्वाष ब्लोक नामना नवाराज की अपक्षनी रचना करी। सरकारे जलमाथी मुक्त करया औने तैमनाज मकान मां नजर कैद राख्या। सत्तर भी जानिवारी ओग्णिसो एकतालिस ना रोज मध्यरात्रिये सुभाष चंद्र बोज वेश परिवर्तन करी। पेशावर, काबुल औने मौस्को थाई बरलिन गया। जहां तेना रेडियो पर ना प्रवचन साम्भी, अंग्रेज सरकार चौंकी ओठी अने त्यार बाद सुमात्रा थैने जापान कया। जर्मनी तथा जापान अंग्रेजो ना दुश्मन देशो होवा थी। आ संजोगों नो लाब लई सुभाष चंद्र बोज ए। जर्मनी ना वड़ा हिटलर तथा जापान ना वड़ा प्रधान तोजो साथे पन वाच्ची चलावे ली हती। आजाद हिंद फौज ना सुकानी पदे। आजाद हिंद फौज ना सर्वुच्च नेता तरीके सुभाष चंद्र बोज नी वर्णी करी। जेमा तैमने नेता जीनू हुलामणू नाम आपवामा आव्यो। नेता जीये फौज ने चलो दिल्लेनू सुत्र आपयो। तैमज भारत ने जय हिंद नो मंत्र आपयो। तैमने दक्षिन पुर्व एशियाना देशों नो प्रवास करीने त्याना भारतियों पासे मात्रु भूमीनी स्वतंत्रता माटे तैमना सर्वस्वनू बलिदान आपवानी मांगणी करी। जयमा तैमने तुम मुझे खून दो मैं तुम्हे आजादी दूंगा ना सुत्र द्वारा आजादी माटे आवान करी। काम चलाओ सरकार ओक्टोबर ओग्णिसो त्यातालिस मां सुभाश शंद्र बोजे सिंगापूर मां काम चलाओ सरकार नी स्थापना करी। जयमा तैमने पोते लशकर ना सर्वोच्च वड़ा तरीके नो होद्धो संभाळयों अने इंगलेंड अने अमेरिका सामे युद्ध जाहर कर्यों। आजाद हिंद फौज नी काम गिरी। सुभाश शंद्र बोज आजाद हिंद नी काम चलाओ सरकार ना वड़ा बन्यापची आजाद हिंद फौज नू पुनह आयोजन कर्यों। तैमने आजाद हिंद फौज बाँ चार लशकरी टुकडियों भी करेली। जना नाम तैमने घांधी, सुभाश, नहरू अने आजाद आपेला। आजाद हिंद फौज नी पुरुव सरहद आराकान अने एमफाल विभाग मां कितलाक विजयों मेलाव्या। परंतु पुरुवठानी भहंकर तंगी अने भारे वर्सादना कारणे फौज ने पीछे हट करवी पड़ी। जापानु पर अमेरिका द्वारा अनु बॉम्ब फैकाता युद्धनी परिस्तिती बदलाई अने हिंद फौज नू अस्तित्वन नाश पाम्यों। जमा चार हजार सैनी को नी खुवारी थाई अने पचीस हजार सैनी को कैद पकड़ाया। नेता जीनी प्रतीग ना हती के हुँ गुलाम हिंदुस्तान मा पग मुकेश नहीं। तेथी तेओर रंगोन अने बैंकोक छोड़ी ने विमान मार गे आगल वध्या। जापा ने करिली चाहरात मुझब अधार अगस्ट 1945 ना रोज फॉर्मासाना ताईपेई विमान मथकती विमान उपड़ियो अने तरतज तेने आग लागी। जमा नेताजी सखत दाज्या अने अवसान पाम्या एवु कहवाय छे। विद्यार्थियो आप्रकरण अहीं सब्सक्राइब।